हेलो डियर स्टूडेंट, nishkarsh kaise likhte hain, आखिरकार निष्कर्ष में क्या लिखा जाता है। आज आप इस वीडियो देखने के बाद निष्कर्ष में क्या लिखा जाता है इन पॉइंटों को कभी नहीं भूलोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मित्रों, निष्कर्ष आपको पता ही होगा। निष्कर्ष जब आप कोई टॉपिक लिखते हो उस टॉपिक के सबसे अ-, अंत का पार्ट निष्कर्ष होता है, या जब आप कोई प्रश्न करते हो उस प्रश्न का जब उत्तर करते हो तो उसके उत्तर का लास्ट का अंतिम बिंदु निष्कर्ष होता है। इतना आपको पता ही होगा। तो देखिए निष्कर्ष क्या होता है। देखिए निष्कर्ष को अगर मैं अंग्रेजी में बोलूं तो अंग्रेजी में निष्कर्ष को conclusion बोलते हैं, ठीक है। conclusion का जो अर्थ होता है वो होता है निचोड़ का परिणाम। जी हाँ, जो भी आपका टॉपिक है, मतलब कि जो भी आपका टॉपिक है, जिस भी आपके टॉपिक ने, जिस भी टॉपिक के बारे में आप लिख रहे हो उसका निचोड़ क्या है, उस टॉपिक का पूरा निचोड़ ही निष्कर्ष के अंदर आना चाहिए। याद रहेगा निष्कर्ष में पहला पॉइंट कि भाई उस पूरे टॉपिक का निचोड़ आपके उस निष्कर्ष में आ जाना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि भाई आपका लॉजिक होना चाहिए। लॉजिक का मतलब है आपकी तर्क शक्ति, ठीक है, आपकी सोचने समझने का नजरिया उस निष्कर्ष के अंदर होना चाहिए कि उस टॉपिक को आपने किस अपने नजरिए से समझा, आपका माइंड कि, सेट किस प्रकार से बैठा है उस टॉपिक के बारे में। तो आप अपने इसमें विचार लिखते हो निष्कर्ष के अंदर। जी हाँ, मुख्य रूप से देखा जाए तो इसमें ज़्यादातर इसमें उस टॉपिक के जो भी आपने टॉपिक पढ़ा या जिस भी टॉपिक का आपने उत्तर दिया, जो भी प्रश्न पूछा गया है उस टॉपिक का आपके मन में क्या विचार है उसको लेकर तो अपना विचार लिखना होता है निष्कर्ष के अंदर। कोई खोज लिख सकते हो। खोज का मतलब क्या है, मान लो कोई टॉपिक है उसमें किसी का तुम खोज दे सकते हो कि भाई इस व्यक्ति ने जो है ये बात कही थी, ये इस प्रकार से हमने सिद्ध किया, ठीक है। थोड़ा समझो, जैसे आया मान लीजिए कि भाई रूसो का समानता पर विचार प्रकट करो, ठीक है। तो रूसो का समानता पर विचार प्रकट करते हुए आपने एक नीचे रूसो की कोटेशन डाल दी या अरस्तु की कोटेशन भर दी, ठीक है, उसको कोट कर दिया, मतलब कि भाई रूसो ने समानता के ऊपर ये विचार दिया, ठीक है। तो ये जो खोज करी थी रूसो ने और या आप अरस्तु ने, तो उनको कोट करके डाल सकते हो निष्कर्ष के अंदर, ठीक है। यानी कि किसी विद्वान की कही गई बातें, खोजबीन चीज जो है निष्कर्ष के अंदर लिखी जाती है, ठीक है। मान लो कि भाप के इंजन की पूरा आपने वो पढ़ा, भाप के इंजन की पूरी कहानी आपको लिखनी है, आप निष्कर्ष में लिख दिया कि सत्रह सौ वो सत्रह सौ अठारह सौ सदी में आपका जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया। ठीक है, तो ये आपने खोजबीन डाल दी कि भाई पूरे इस कहानी में हो सकता है ना हो, पर आपकी खोज जो है वो उस टॉपिक को लेकर है। देखिए अपना तर्क, तर्क का मतलब लॉजिक ही होता है। तर्क का मतलब क्या है कि आपकी तर्क शक्ति उस टॉपिक को लेकर क्या है। मुख्यतः इसके अंदर विचार, तर्क, उसका निचोड़ क्या है टॉपिक का, वो ही लिखा जाता है। तर्क क्या है, तर्क का मतलब मैंने तुम्हें बताया कि कोई भी शीर्षक है, ठीक है, उस शीर्षक को लेकर आपके मन में क्या तर्क है, आपका क्या लॉजिक है, ठीक है, उसका क्या परिणाम है। यानी कि परिणाम का मतलब है उस पूरे टॉपिक का, जो भी आपने टॉपिक लिखा है उस टॉपिक का क्या परिणाम है, रिजल्ट क्या है, क्या दिखाना चाहते हो एग्जामिनर को, उसका परिणाम, रिजल्ट बताइए, उसका परिणाम क्या होगा। मान लो कोई आप प्रदूषण पे आपने आर्टिकल लिखा तो उसका क्या परिणाम होगा अगर हम प्रदूषण को कंट्रोल नहीं करेंगे तो। आपके निष्कर्ष में सत्यता का बोध भी होना चाहिए। जी हाँ, आपके निष्कर्ष में सत्यता का बोध भी होना चाहिए। सत्यता का मतलब कि एक ट्रूनेस होनी चाहिए आपके निष्कर्ष में। प्रमाण जरूर दो। प्रमाण का मतलब क्या है, एक ऑथेंटिक, आपके निष्कर्ष में ऑथेंटिसिटी जरूर होनी चाहिए, एक ऑथेंटिक होना चाहिए। प्रमाण का मतलब है कि वो आपने जो जानकारी दी है उसमें कुछ डाटास लिए हैं। फॉर एग्जांपल कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार जो है वैश्विक ताप वृद्धि इतनी बढ़ रही है, तो आपने प्रमाण दे दिया, एक ऑथेंटिक प्रमाण दे दिया डब्ल्यू एच ओ का। समझ गए हो गया प्रमाण में। देखिए कथन, कथन का मतलब यही होता है कि आप जो है उस पूरे कथन का या उस पूरी स्टोरी का एक छोटे से उसमें आप कथन में बात कर दो उसकी, ठीक है। इसमें निष्कर्ष में एक पॉइंट और है जिसे सार बोलते हैं, यानी कि पूरी कहानी का सार क्या है। फॉर एग्जाम्पल कि आपको, चलो मैं एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। आपने बचपन में एक स्टोरी पढ़ी होगी, मतलब कि एक सोने के अंडे वाली मुर्गी, ठीक है। वो सोने के अंडे वाली मुर्गी आपको सबको पता ही होगा। तो उसमें क्या है, उसकी जो सार है उस पूरी कहानी का, उस कहानी का सार क्या है कि लालच करनी बुरी बला है। तो उस कहानी का सार ये है। तो समझ गए निष्कर्ष के अंदर क्या लिखोगे आप, सार लिखोगे इस टॉपिक का, यानी कि उस पूरी कहानी का सार क्या है। देखिए निष्कर्ष का दूसरा नाम उपसंहार भी है। जी हाँ, उपसंहार। उपसंहार का ही मतलब होता है समाप्ति, यानी कि आर्टिकल या लेख के अंत में दिया जाने वाला सार या अंतिम अंश या अंतिम छोर ही निष्कर्ष कहलाता है, ठीक है। या निष्कर्ष लिख लो आप, उपसंहार लिख लो, बात एक ही है। अब देखिए आप समझ गए होंगे कि निष्कर्ष के अंदर क्या-क्या चीजें लिखी जाती हैं कि भाई निचोड़ क्या है, ठीक है, परिणाम, आपकी तर्क शक्ति, उसको लेकर आपका विचार क्या है, कोई खोजबीन लिख सकते हो उसके अंदर, कोई ऑथेंटिक चीज लिख सकते हो, उस पूरी स्टोरी का क्या सार है, सत्यता होनी चाहिए उसके अंदर, और अंतिम अंश जो होता है वही निष्कर्ष होता है।
अब देखिए उदाहरण के साथ हम निष्कर्ष को समझेंगे। आपको ये जो है एक टॉनिक की तरह काम करेगा ये एग्जाम्पल, इसके माध्यम से आप कभी जिंदगी में निष्कर्ष कैसे लिखते हैं कभी नहीं भूलोगे। तो चलिए देखते हैं। देखिए कहानी आपके तीन पहरा में बटी हुई है, ठीक है। बहुत ही शॉर्ट में कहानी मान लो या कोई टॉपिक मान लो, ये उदाहरण है, ठीक है। इसमें पहली लाइन है, यानी कि पहला पहरा मान लो आप, बड़ी कहानी है ये बहुत ही। अब देखिए पहली लाइन है इसमें, विश्व के हर सागर में मछलियां रहती हैं, ठीक है, यानी कि विश्व के हर सागर में मछलियां रहती हैं। दूसरा बिंदु है, हर मछली की रीढ़ की हड्डी होती है। दूसरा पॉइंट है, हर मछली की रीढ़ की हड्डी होती है। तीसरा पॉइंट है, अंडमान सागर भारत का एक सागर है। इसमें तीसरा पॉइंट है, अंडमान सागर भारत का एक सागर है, ठीक है। इसमें आपने ये पूरी एक मतलब कि आपने टॉपिक दिया है आपको, अब आपको इसका निष्कर्ष लिखना है। तो देखिए क्या इसका निष्कर्ष होगा। देखिए पहले तो उदाहरण को अच्छी तरह समझो कि नंबर वन पॉइंट है, विश्व के हर सागर में मछलियां रहती हैं भाई, मतलब कि जो विश्व है पूरा उसके एक एक सागर में मछलियां रहती हैं और मछलियों की रीढ़ की हड्डी होती है। अंडमान सागर भारत का एक सागर है। अब निष्कर्ष में लिखना है आपको, क्या लिखोगे। देखिए एग्जामिनर जब चेक करता है निष्कर्ष को तो उसमें एग्जामिनर ये देखता है कि बच्चे की तर्क शक्ति क्या है उस निष्कर्ष को लिखते वक्त, बच्चे का विचार क्या है, सत्यता का बोध कितना है, उसकी ऑथेंटिसिटी कितनी है निष्कर्ष को लेकर बच्चे की, ठीक है। अब देखते हैं आखिरकार इस पूरी टॉपिक का निष्कर्ष क्या होगा, ठीक है, जो हमने उदाहरण देखा। तो देखिए निष्कर्ष क्या होगा, अंडमान सागर में रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी रहते हैं। प्राणी किसको कह दिया हमने यहाँ पर, मछलियों को, ठीक है। रीढ़ की हड्डी मछलियों के अंदर होती है। अंडमान सागर भारत में है, आपको पता ही होगा। तो हमने बहुत ही शॉर्ट रूप से, संक्षिप्त रूप से निष्कर्ष को यहाँ पे लिख दिया। अब देखिए संक्षिप्त से ऐसे मत सोचना कि हमेशा निष्कर्ष छोटा ही होता है, आपके प्रश्न पे, आपके टॉपिक पर डिपेंड कर रहा है। मान लो आपका कोई प्रश्न बीस अंक का है तो आप निष्कर्ष जो है कम से कम वो आठ से दस लाइनों में देनी है। निष्कर्ष को पूरी तरह से आठ से दस पंक्तियों में उसका निष्कर्ष लिखना है। अब यहाँ पे हमने तीन लाइनें थी, इसलिए हमने तीन लाइनों को एक लाइन में संक्षिप्त रूप से इसका विश्लेषण कर दिया निष्कर्ष के रूप में, ठीक है। तो अंडमान सागर में रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी रहते हैं। I hope कि निष्कर्ष का पूरा प्रोसेस के nishkarsh me kya likhte hain, निष्कर्ष कैसे लिखते हैं, एग्जाम्पल के द्वारा भी मैंने आपको बता दिया। और निष्कर्ष के अंदर कौन-कौन से बिंदु याद रखने वाले हैं मैंने आपको बताया। निचोड़ क्या है उस पूरे टॉपिक का वो निष्कर्ष के अंदर डालो। लॉजिक क्या है, आपकी तर्क शक्ति क्या है उसको लेकर, आपका आइडिया क्या है, आपका विचार क्या है, आपकी आइडियोलॉजी क्या है उस टॉपिक को लेकर। कोई खोजबीन डाल सकते हो, रिजल्ट डालो कि उसका परिणाम क्या होगा, सत्यता का बोध भी होने चाहिए निष्कर्ष के अंदर, प्रमाण क्या है, ठीक है, प्रमाण ऑथेंटिसिटी और कथन डाल सकते हो, और उस पूरी कहानी का समरी क्या है, सार क्या है, ठीक है। अंतिम अंश में ही निष्कर्ष को लिखा जाता है। उदाहरण के साथ भी हमने समझ लिया।
तो हम मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। मित्रों, जिस तुम्हारे फ्रेंड सर्किल में तुम्हें लगता है कि किसी मित्र को निष्कर्ष लिखने में थोड़ी कठिनाई होती है या आपके पूरे क्लासमेट का कोई ग्रुप है, तो उसे व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो, जिससे उनको भी पता लगे कि निष्कर्ष में वो जो गलतियां करते हैं वो ना करें, ठीक है। और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और ऐसी ही वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ, तो आपको जिससे प्राप्त होंगी वो कैसे प्राप्त होंगी, इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको हमारे द्वारा डाली गई ऐसी वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा। नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन का बटन जरूर क्लिक कर देना। तो हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।